हेलो स्टूडेंट्स, आज हम क्लास फिफ्थ की हिंदी की वर्कशीट सॉल्व करेंगे, जिसका उपविषय है जहाँ चाहा वहाँ रहा। ठीक है बच्चों, चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि हमने पाठ पढ़ा था ये वाला, तो उसी के बेसिस पर ये पूरी वर्कशीट है। तो देखिए, पहला प्रश्न है, दिए गए रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। ठीक है, मलमल की धोती का बादामी रंग खिल उठा था। ठीक है, कैसा रंग था उसका? बादामी। और उस पर जब कढ़ाई की गई तो वो बहुत ही सुंदर दिखाई देने लगा था। ईला की हिम्मत की अनूठी मिसाल है ये कढ़ाई के नमूने। ठीक है, नेक्स्ट है, ईला ने वह सब अपने पैरों से करना सीखा जो हम हाथों से करते थे। जैसा कि आपने पाठ में पढ़ा था, उसने कढ़ाई और लिखना पढ़ना सब कुछ वो पैरों से ही करती थी। नेक्स्ट है, पंद्रह साल की होते होते ईला कठियावाड़ी कशीदाकारी में माहिर हो चुकी थी। मतलब पंद्रह साल के होते होते वो सभी तरह की जो कढ़ाइयों के टाइप्स होते हैं उन सभी में माहिर हो चुकी थी। पारंपरिक डिज़ाइनों में नवीनता सभी को भाई। तो ईला ने क्या किया था, जो पुरानी प्राचीन जो पारंपरिक पारंपरिक डिज़ाइनें थी उन्हीं में ही उसने नए तरीके से डिज़ाइनों को बनाया जो कि सभी लोगों को भाई उसकी नवीनता। नेक्स्ट है, ईला के विश्वास और धैर्य ने कुदरत को भी झुठला दिया। इसमें यह है कि ईला का बहुत ही मतलब दृढ़ विश्वास था और धैर्य था कि वो बिल्कुल भी डगमगाई नहीं और उसने पूरी हिम्मत रखी और इतना बड़ा कारनामा कर दिखाया। क्योंकि कई लोग तो हम लोग नॉर्मली जैसे हाथों से भी कढ़ाई नहीं कर पाते हैं, ये सब करने में बहुत मुश्किल होती है, जो कि उसने पैरों से इतनी सुंदर कढ़ाई की, लिखा, मतलब बहुत सारे काम वो कर लेती थी। नेक्स्ट है, बच्चे भी चाहते हैं कि ईला किसी न किसी तरह तो उनके साथ खेल सके। मतलब बच्चे भी ये चाहते थे कि बच्चे उनसे बहुत प्रभावित थे और वो उनके साथ खेलना चाहते थे। ईला ने अपने हाथों की ज़िद को एक चुनौती माना। ईला ने अपने हाथों की ज़िद यानी कि हाथ उसकी, वो अपने हाथों से काम नहीं कर पा रही थी, तो इसलिए उसने इस ज़िद को एक चुनौती माना कि वो ज़रूर कुछ ना कुछ करके दिखाएगी। नेक्स्ट है प्रश्न दो, सही के आगे सही और गलत के आगे क्रॉस का जो ये निशान है वो लगाइए। ठीक है, ईला सचानी ने मलमली की धोती को बेल बूटों से सजाया। ठीक है, ये सही है। ईला को स्कूल में दाखिला मिलने में कोई परेशानी नहीं हुई, क्या ये सही है? नहीं, क्योंकि उसे बहुत परेशानी हुई थी। नेक्स्ट है, ईला को परीक्षा में लिखने के काम के लिए अलग व्यक्ति की सुविधा दी गई, नहीं दी गई थी, इसलिए ये क्रॉस आएगा इसमें। ठीक है, गलत है ये। एक समय ऐसा आया जब ईला के काढ़े गए परिधानों की प्रदर्शनी लगी, ये सही है। ठीक है, जब ईला ने बहुत अच्छी अच्छी कढ़ाई की और उनमें नवीनता के साथ कढ़ाई की तो उसके जो काढ़े हुए परिधान थे उनकी प्रदर्शनी लगाई गई। दसवीं की कक्षा की परीक्षा पास ना होने पर ईला ने निराश होकर कसीदाकारी छोड़ दी। नहीं, ये गलत है। चलिए अब अगला पाठ में बहुत से कामों के नाम आए हैं, जैसे दाल भात खाना, बाल बनाना, फर्श बुहारना, कपड़े धोना, तरकारी काटना, ठीक है, ये सभी काम हैं। आप अपने घर में कौन कौन से काम करते हो, उनकी सूची बनाओ। तो मैंने यहाँ कुछ काम लिखे हैं, जैसे झाड़ू लगाना, साफ़ सफ़ाई करना, दुकान से सामान लाना, कपड़े तह लगा कर रखना, ठीक है। तो इस तरीके के काम करते हो अगर आप लोग या आप जो भी काम करते हो तो वो आप यहाँ पर लिख सकते हैं, ठीक है। ओके बच्चों, thank you.